नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, नरक चतुर्दशी कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। इसे नरक चौदस, रूप चौदस और रूप चतुर्दशी भी कहा जाता है। इस दिन मृत्यु के देवता यमराज की पूजा का विधान है। नरक चतुर्दशी का पर्व दीपावली के ठीक एक दिन पहले मनाया जाता है, इसीलिए इसे छोटी दीपावली भी कहा जाता है। दोस्तों, नरक चतुर्दशी के दिन शाम के समय चारों तरफ दिए जलाए जाते हैं। इस दिन यमराज की पूजा कर अकाल मृत्यु से मुक्ति और अच्छे स्वास्थ्य की कामना की जाती है। दोस्तों, नरक चतुर्दशी को रूप चतुर्दशी भी कहते हैं। रूप चौदस के दिन तिल के तेल की मालिश, उपटन व स्नान आवश्यक है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन भगवान कृष्ण ने नरकासुर का वध करके देवताओं और ऋषियों को उसके आतंक से मुक्ति दिलाई थी। इस दिन भगवान कृष्ण की भी पूजा का विधान है। भगवान श्री कृष्ण का पूजन करने से व्यक्ति को सौंदर्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस साल नरक चतुर्दशी का पर्व 26 अक्टूबर 2019 दिन शनिवार को मनाया जाएगा और अभ्यंग स्नान का मुहूर्त सुबह पाँच बजकर सोलह मिनट से लेकर छः बजकर तैंतीस मिनट तक है। इस मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा सत्रह मिनट है और यम को दीप दान करने का शुभ समय शाम को छः बजे से लेकर सात बजे तक है। और चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ 26 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट से लेकर और चतुर्दशी तिथि का समापन 27 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट पर होगा। दोस्तों, नरक चतुर्दशी के दिन प्रातःकाल उठकर पहले स्नान करने का महत्व है। नरक चतुर्दशी के दिन किए जाने वाले स्नान को अभ्यंग स्नान कहा जाता है, जो कि रूप सौंदर्य में वृद्धि करता है। स्नान से पहले तिल के तेल की मालिश व उपटन करना चाहिए। उसके बाद अपामार्ग यानी चिरचिरा के पौधे को सिर के ऊपर से चारों ओर तीन बार घुमाकर स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद दक्षिण दिशा की ओर हाथ जोड़कर यमराज से प्रार्थना करें। ऐसा करने से मनुष्य द्वारा वर्ष भर किए गए पापों का नाश होता है। दोस्तों, इस दिन यमदेव को भी दीपदान किया जाता है। इस दिन यमदेव की पूजा करने से घर में असमय मृत्यु का भय नहीं रहता है। यम देवता की पूजा के लिए सबसे पहले एक लकड़ी की चौकी या पट्टा लें, उस पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। अब इस पर एक सरसों के तेल का बड़ा दीपक जलाएं। दीपक में कौड़ी सिक्का डाल दें। अब दीपक की पूजा करें, रोली अक्षत अर्पित करें और दीपक से हाथ जोड़कर घर की खुशहाली के लिए प्रार्थना करें वह घर परिवार की रक्षा करें। अब दीपक को उठाकर घर के मुख्य दरवाजे के दाहिनी ओर रख दें। ध्यान रखें कि दीपक का मुख दक्षिण दिशा की ओर रहे। इस दिन यम देवता के निमित्त मुख्य द्वार पर दीपक जलाने की प्रथा वर्षों से चली आ रही है। और नरक चौदस के दिन शाम के समय सभी देवताओं का पूजन के बाद घर की चौखट के दोनों ओर दीपक जलाए जाते हैं। ऐसा करने से लक्ष्मी जी सदैव घर में निवास करती हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।